तो यहां पर हमारे पास है सबस्ते सस्ते डंबल्स जो आपके Amazon पर मिल सकते हैं यह डंबल्स आपके सिर्फ धाइस उसे सारे तीन सो रुपए कोस्ट करते हैं भई प्राइस धाइस रुपए होने के बाद भी पैकिंग हजार रुपए का है किया है भई ओके यहां पर है दो तीन किलो के डंबल्स हमारे पास तीन किलो के मैंने दो डंबल्स लिये और दो किलो कर यह एक डंबल थोड़ा सा डिटी है या out of the box जैसे आप देख रहे है sand वगरा लगा हुआ है बट इसको clean करेंगे तो ठीक हो जाएगा बट पहले impression से मैं बोलूँगा यह इनसे मैं actually impressed काफी हूँ भाई यह dumbbell आपका सिर्फ 20 रुपे का है और यह dumbbell आपका सिर्फ सारे 300 रुपे का है इनको अगर आप rubber वाले खरीदने जाएंगे आपको आराम से दे रहजाद 2,000 रुपे का पर जाएगा तो 10% of the cost में आपको यह dumbbells मिल रहे है पर सबसे पहले इनका एक weight measurement टेस्ट करते है कितना ज्यादे यह accurate है कि नहीं weight में सबसे पहले 2 kg के dumbbell का करते है मेरा weighing machine 2 kg समझ ही नहीं पा रहा है 3 kg के dumbbell देखते है 2.90 और दूसरे एक को देखते है यह भी around 2.90 तो dumbbells का close-up मैं आपको एक बात दिखा देता हो यह है आपका 2 kg का dumbbell देखने में काफी अच्छा है इसके rod पे ऐसा grip pattern भी है पकड़ने में आपको easy होगा और आपको बाकी कहीं पे भी नहीं दिखेगा कि कहीं पे भी कुछ लीक कर रहा है यह dumbbell थोड़ा सा dirty है बट overall build quality इसका मुझे थीक ठागी लगा है भाई प्राइस का कोड़िंग और यह है हमारा 3 kg का dumbbell 3 kg का dumbbell का build quality थोड़ा सा better है इसके end से यह देख सकते है ना यह cap इस cap को अगर आप निकालेंगे तो इस चीज के cap को अगर आप इस तरीके से निकालेंगे इसके अंदर आप देख सकते है यह है आपका मिट्टी यह देखिए इसके अंदर आपका मिट्टी भरा हुआ जाता है ऐसा एक cap से फिर इसको बंद किया जाता है और पूरा डंबल के बाहर का जो material है वो है आपका PVC अब आपको समझ में है कि ये डंबल कैसे इतना सस्ते बिचे याते हैं क्योंकि इनके अंदर simple मिट्टी डाला जाता है and I think मिट्टी ये companies free में ही कही से उठा लेती है पहले ये company PVC डंबल के एंडर sand भर के देती थी बट अभी recently इन्होंने ये मिट्टी ही देना शुरू कर दिया है and इस चीस में actually में problem कोई नहीं है अगर डंबल का ये जो end cap है ये ठीक से बंद हो then आपका ये मिट्टी लीक नहीं करेगा and ये आप आराम से यूज कर पाएंगा लेकिन ये डंबल आप एक बार देखिए ठीक है यहाप आप देख रहा हूँ तो यह तो यहाप यहाप आप देख रहा है ये देखिए अगर मैं ऐसे कर रहा हूँ then इस डंबल से यहाप से निकल रहा है ये ये डंबल का जो end है ये ठीक से बंद हुआ नहीं है यë हिया ये से मिट्टी लीक कर रहा है इसलिए ये ये डंबल थूरा सा गandंद भी मिला था I think it defective mall दिया है यहां से पूरा मिट्टी लीक करड़ा है इसका तो यह जो तीन डंबल्स है यह actually मुझा ठीक टाग मिला है कोई मिट्टी नहीं है इन में देख रहा है अब ठीक से प्रॉपरली बंद किया गया है लेकिन यही एक डंबल्स है जिसका end cap ठीक से बंद नहीं किया गया है इसलिए इससे मिट्टी लीक हो रहा है बही तो इन डंबल्स के साथ ऐसा ही कुछ आपके साथ भी हो सकते है अगर हो रहा है दिन अफकोर्स इनको आप रिप्लेस करा सकते है हर एक माल आपको ऐसे नहीं मिलेगा कोई कोई मालम डिफेक्टिव होता है लेकिन सर्च बता हो तो सिर्फ एस एक डंबल को छोड़के यह जो बाकी तीन डंबल्स है यह मुझे अच्छली काफी पसंद आया है भाई यह डंबल्स आपको solid लगते है अबर इसको हिलाएंगे तो इसके अंदर कोई साउंड नहीं आता बिल्ट क्वालिटी इनका खराब नहीं है अच्छा है प्राइस का अच्छा है इनको आप इधर हो दर फेक भी सकते है और यह काफी जयदा वेट अकुरेट भी है तो सिर्फ 200 से सारे 300 रुपाय में I think this is a actually very very good deal भाई तो यह जो डंबल्स है मैंने में मेरे मम्मी के लिए खरीद है उनको वर्काउट करना शुरू करना है और मेरे पास यह पीवीसी डंबल्स भी है यह भी पीवीसी डंबल्स है यह 5 किलो के adjustable डंबल्स है यह उनको कुछ exercise में थोरा सा भारी लग रहा है इसलिए I think यह 2 किलो और 3 किलो डंबल्स बहुत वर्या है उनके लिए I'm really impressed just by the pricing तो यह आप आपके मम्मी के लिए भी खरीद सकते है तो अगर आप एक middle-aged woman है आप यह definitely आपके घर के लिए खरीद सकते है अगर थोरे से सस्ते में आपको कुछ जाई अगर मेरे जासे कोई defective माल मिलता है उसको replace कर लोगे तो अच्छा माल मिलेगा ना तो बहुत आपको पसंद आएगा बट मैं यह आपको guarantee के साथ नहीं बोल सकता है कोई दूसरे ब्रैंड के products किया है तो यह मैंने I guess lifelong नाम करके एक ब्रैंड से खरीद है आप भी उस ब्रैंड का ही खरीदे आपको अगर यह खरीद मैं मैं नीचे description में लिंक कर दूँगा आप check out कर लीजगा इस ही specific ब्रैंड से मैं खरीदने के लिए recommend करोंगा झाल